नमस्कार, Vidya Ki Class में आपका स्वागत है। और मुद्दा है कि Pulwama आतंकी हमले के बाद इस बात की बहुत ज़्यादा चर्चा है कि केंद्र सरकार यानी कि मोदी सरकार पाकिस्तान के खिलाफ कौन सा कदम उठाएगी। उधर Jammu Kashmir में पहली बार 10,000 पैरामिलिट्री फोर्स बढ़ाई गई है। इधर सुप्रीम कोर्ट में Article 35A को लेकर के सुनवाई होनी है, जिसकी, जिस सुनवाई को पहले Jammu Kashmir सरकार ने रिक्वेस्ट करके टलवा दिया था, वो सुनवाई होने जा रही है। सवाल ये उठ रहा है कि मोदी सरकार आखिरकार वो कौन सा कदम उठाने जा रही है जिसकी वजह से पाकिस्तान इतना बुरी तरह से डरा हुआ है और Jammu Kashmir में हलचल बहुत तेज है। क्या जिसको, अ, वैसे तो वो Article 35A है, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में उसे धारा 35A बोल दिया जाता है। क्या धारा 35A मोदी सरकार Jammu Kashmir से ख़त्म कर सकती है? क्या है धारा 35, क्यों उसको लेकर के इतनी चर्चा हो रही है? क्या है धारा 370 जी, जो कि Jammu Kashmir को स्पेशल स्टेटस दिए हुए है और उसको लेकर के इतनी चर्चा हो रही है? तो इस पे बात करेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि 35A और 370 क्या है। दरअसल जो Article 370 Of Indian Constitution है वो Jammu Kashmir को स्पेशल स्टेटस देता है, जिसकी वजह से आ, कुछ सब्जेक्ट को छोड़ करके, दो तीन सब्जेक्ट को छोड़ करके आ, बाकी सब कुछ पे कानून बनाने का अधिकार Jammu Kashmir सरकार के पास है। उसका अपना अलग संविधान है, दो झंडा है, मतलब एकदम स्टेटस उसका अलग है। तो यदि Article 370 में कोई परिवर्तन करना है तो उसके लिए तो संवैधानिक संशोधन समेत बहुत जटिल प्रक्रिया है उसको पूरा करने के लिए। लेकिन अब एक जो आर्टिकल है जो 370 का ही पार्ट है, जिसे 35A बोलते हैं, उसकी वजह से, अ, बहुत सारी Jammu Kashmir की समस्याएँ हैं और उसको हटाने के लिए किसी संवैधानिक संशोधन की ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल हम जो डिस्कस करेंगे, जो बात करेंगे, वो 35A की ही बात करेंगे। तो सबसे पहले बता दें कि एक तो उसको, उसको लेकर के कोई संवैधानिक संशोधन की ज़रूरत नहीं है, और इस 35A को हटाने को लेकर के 4-5 याचिकाएँ सुप्रीम कोर्ट में पहले से लंबित है, क्योंकि इस आदेश, इस 35A को 14 मई उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के एक प्रशासनिक आदेश से संविधान का पार्ट बना दिया गया था। सवाल ये उठ रहा है कि जिस संविधान में संशोधन करने के लिए संवैधानिक संशोधन की जरूरत पड़ती है, क्या उस संविधान में राष्ट्रपति के प्रशासनिक आदेश से कोई चीज़ जुड़ सकती है? इसी को चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में। ये बात हो गई लीगल। अगला सवाल, 35A क्या है? 35A भारत के राष्ट्रपति द्वारा 14 मई उन्नीस सौ चौवन को जारी किया गया एक प्रशासनिक आदेश है, जिसकी जो ये कहता है कि उस तारीख तक यदि कोई Jammu Kashmir का नागरिक नहीं है या उसके पीछे उससे पहले दस साल पहले से नहीं रहता चला आ रहा है तो उसे वहाँ का नागरिक नहीं माना जाएगा। थर्टी फाइव ए क्लियर हो गया। अब नहीं माना जाएगा तो फिर इसका आ, आ, क्या रिजल्ट क्या होगा, क्या दुष्प्रभाव क्या हो रहा है, क्या प्रभाव पड़ रहा है? तो उसका प्रभाव ये पड़ रहा है कि जो कोई भी व्यक्ति वहाँ का नागरिक नहीं है तो न तो वहाँ पे वो कोई संपत्ति खरीद सकता है, न वो चुनाव लड़ सकता है या मतदान कर सकता है, न उसे कोई सरकारी नौकरी मिलेगी, यानी कि उसको कोई भी जो सिटीजन का राइट है वो प्राप्त नहीं है। ये है 35A। इसके अलावा यदि वहाँ की लड़की किसी दूसरे राज्य में शादी कर लेती है दूसरे राज्य के लड़के से, तो उसके सारे राइट्स तत्काल ख़त्म हो जाते हैं। और भारत के में 29 राज्य सात संघ शासित प्रदेश हैं, तो इनमें से 28 राज्य और सात संघ शासित प्रदेश का कोई भी व्यक्ति वहाँ जाकर के प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता, वहाँ का नागरिक नहीं बन सकता। ये वो दिक्कत है जिसको लेकर के बहस हो रही है। और बीजेपी के घोषणा पत्र में जो कोर इशूज हैं उसमें से 35A और 370 हटाने का वादा है, राम मंदिर का वादा है, कॉमन सिविल कोड का वादा है, इसी को आ, उसका कोर इशूज बोला जाता है। तो 35A को हटाने के लिए कानूनी रूप से किसी संवैधानिक संशोधन की ज़रूरत नहीं है और इसी बात को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है। अब सवाल उठता है कि क्या मोदी सरकार इसको हटा सकती है? इस पे चूंकि जब दस हज़ार पैरामिलिट्री फोर्स ने वहाँ Jammu Kashmir में मूव किया तो इसको लेकर के अटकलें तेज हो गई। हालांकि राज्यपाल की तरफ से, वहाँ के राज्यपाल की तरफ से और उनकी प्रवक्ता की तरफ से ये बयान आया है कि इसको लेकर के पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, सरकार की ऐसी कोई योजना नहीं है। राज्यपाल ने तो यहाँ तक कहा है कि वो चुनाव के मद्देनज़र पैरामिलिट्री फोर्स तैनात किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ से ये भी खबर है कि मोदी सरकार पे इस बात का दबाव है कि यही वो मौका है जब 35A को ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि 35A की वजह से Jammu Kashmir का जो पूरा कैरेक्टर है वो एक तरह से अपने देश में होते हुए भी अलग देश जैसा है और उसकी वजह से जब तक दूसरे राज्य के नागरिक जाकर के वहाँ बसेंगे नहीं और आम राज्य की तरह उसको उससे ट्रीट नहीं किया जाएगा उसको, तब तक उसका स्पेशल स्टेटस बना रहेगा। और यही वहाँ के जो विद्रोही हैं, अलगाववादी है, उनको कहीं ना कहीं ताकत दे रहा है। जिस दिन ये अनुच्छेद खत्म हुआ उसी दिन Jammu Kashmir की अधिकांश समस्या हल हो जाएगी। तो 35A को लेकर के ये प्लानिंग चल रही है। सरकार बेशक खंडन कर रही है, लेकिन सरकार पे इस बात को लेकर के दबाव है और इससे रिलेटेड जो भी और कुछ भी अपडेट होगा वो हम आपको अगली क्लास में बताएंगे। जो आपकी क्वेरीज होगी उसको अगली क्लास में बताएंगे। अब देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट जरूर लिखें।